हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel anoop study में। आज हम लोग शुरू करेंगे जो कि अध्याय बारह चलेगा, जो कि आपका है साधारण ब्याज तथा चक्रवृद्धि ब्याज है। इसमें से हम लोग कुछ जो है कि एग्जाम्पल भी समझते चलेंगे और पहले हम लोग देखेंगे कि मूलधन क्या होता है, दर क्या होता है, समय क्या होता है और साधारण ब्याज क्या होता है। और इसके बाद हम लोग देखने के बाद हम लोग सॉल्यूशन करेंगे उदाहरण को कि जो है कि एग्जाम्पल पहले समझेंगे कि सवाल कैसा जो है कि आएगा आपका। तो पहले हम लोग समझ लेते हैं कि आपका क्या क्या जो है कि रहता है। पहला नंबर एक है आपका मूलधन। तो मूलधन क्या होता है? यदि हम लोग किसी भी, कोई भी यदि धन किसी व्यक्ति से यदि हम लोग उधार लेते हैं या किसी व्यक्ति को यदि देते हैं तो वह आपका मूलधन कहलाता है। जिसे परिभाषा के अनुसार देखते हैं, कहता है कि मूलधन वह राशि है जिसे कोई व्यक्ति किसी से उधार लेता है या किसी को उधार के रूप में यदि देता है तो उसे हम लोग क्या कहते हैं? मूलधन कहते हैं। और मूलधन को हम लोग इंडिकेट करते हैं किससे? पी से। मूलधन को किससे प्रदर्शित करते हैं? पी से। ठीक है, तो मूलधन आप लोग समझ गए हैं। यानी किसी भी व्यक्ति को यदि हम लोग उधार देते हैं या उससे उधार यदि लेते हैं तो वह आपका क्या कहलाता है? मूलधन कहलाता है। आगे बात करते हैं समय की। यदि देखिए किसी भी व्यक्ति से यदि हम लोग उधार लेते हैं पैसा या किसी भी व्यक्ति को देते हैं और जितने समय के लिए देते हैं वह आपका टोटल होता है क्या? समय। और जब भी आप जो है इस समय को सॉल्यूशन करेंगे, यानी जब भी आपका समय इसमें दिया रहेगा हमेशा वर्ष में रहेगा, ना ही महीने में रहेगा, ना ही दिन में रहेगा। यदि दिन में दिया हो तो हम लोग उसको वर्ष में बदलेंगे, यदि महीने में दिया हो तो भी हम लोग वर्ष में बदलेंगे। और कैसे चेंजिंग होगा सब कुछ हम बताएंगे। तो पहले देखते हैं कि समय क्या है। कहता है कि वह अवधि या समय है जिसके बाद उधार के रूप में ली गई राशि या किसी को दी गई राशि राशि ब्याज के साथ वापस की, की जाती है और समय को साधारण ब्याज में टी से तथा चक्रवृद्धि ब्याज में एन से प्रदर्शित करते हैं। यानी जितने वर्ष के लिए, जितने समय, यानी जितने जो है कि समय के लिए हम लोग किसी व्यक्ति को उधार देते हैं या किसी व्यक्ति से उधार लेते हैं तो वही आपका क्या कहलाता है? समय। वही क्या कहलाएगा? समय कहलाएगा। जैसे मान लीजिए किसी व्यक्ति से हम लोग दो सौ रुपया लेते हैं उधार, और वह भी मान लीजिए दो वर्ष के लिए लेते हैं। कितने वर्ष के लिए? यदि दो वर्ष के लिए लेते हैं तो यह जितना रुपया हम लोग उधार लेंगे वह आपका मूलधन कहलाता है। और जितने समय के लिए यानी जितने वर्ष के लिए हम लोग लेंगे वह आपका क्या कहलाता है? समय। यानी कि दो वर्ष, तीन वर्ष, चार वर्ष रहेगा तो उसको हम लोग क्या कहेंगे? समय कहेंगे कि ये टोटल आपका क्या है? समय। लेकिन ये भी कहता है कि जो समय है साधारण ब्याज में टी से इंडिकेट किया जाता है और चक्रवृद्धि ब्याज में यदि चलते हैं तो वही एन का काम करता है। तो देखिएगा साधारण ब्याज जब भी आपका फाइंड किया जाएगा, देखिए साधारण ब्याज में समय को टी से इंडिकेट किया गया है, लेकिन हम लोग चक्रवृद्धि ब्याज में यदि चलते हैं, चक्रवृद्धि ब्याज में यदि चलेंगे तो वही समय किसका काम करेगा? एन का काम करेगा। और जब भी हम लोग चक्रवृद्धि ब्याज निकालते हैं आपका मिश्रधन मालूम होना चाहिए और क्या? मूलधन। तो आपका फाइंड किया जाएगा क्या? चक्रवृद्धि ब्याज। समझ में आया?
अब जरा हम लोग देखते हैं कि दर क्या है, क्या है दर। कह रहा है कि उधार ली गई राशि पर ब्याज की गणना। यदि हम लोग उधार किसी व्यक्ति से ले रहे हैं और जितने परसेंटेज का यदि ब्याज वह लागू करता है तो वह तो टोटल आपका क्या होता है, दर होता है। जैसे पाँच परसेंट हो गया, तीन परसेंट हो गया, दो परसेंट हो गया, तो वह आपका दर कहलाएगा। यानी पाँच प्रतिशत की दर से यदि ब्याज देता है या दस प्रतिशत की दर से यदि ब्याज लगाता है तो आपका टोटल ब्याज, साधारण ब्याज कितना होगा। तो हम लोग को फाइंड करने के पहले क्या क्या चाहिए देखिएगा। पहले दर समझते हैं। कह रहा है कि उधार ली गई राशि पर ब्याज की गणना के प्रयुक्त दर को हम लोग ब्याज की दर कहते हैं। ब्याज की दर को जो है कि आर परसेंटेज से इंडिकेट करते हैं। कितना परसेंटेज, आर परसेंटेज. जैसे देखिएगा, मान लेते हैं जो आपका मूलधन है, किसी वर्ष किसी व्यक्ति से हम लोग सौ रुपया लिए हैं और एक सौ एक वर्ष के लिए यदि लिए हैं, कितने वर्ष के लिए, यदि एक महीने एक साल भर के लिए लिए हैं, तो कहता है कि यदि वह ब्याज लागू कर रहा है दो परसेंटेज का, कितने का, दो परसेंटेज का यदि ब्याज लागू कर रहा है तो कहता है ये बताइए कि आपका साधारण ब्याज कितना होगा, यानी कि आप जो है कि उसको ब्याज कितना आपको देना पड़ेगा उससे, तो उसी को हम लोग क्या कहेंगे, साधारण ब्याज। यानी कि साधारण ब्याज मालूम करने के लिए आपको मूलधन चाहिए, दर चाहिए और क्या समय। दर समझ रहे हैं, आपका परसेंटेज है, जितना परसेंटेज का ब्याज जो लागू कर रहा है वह है। तो यहाँ पर कहता है कि जो साधारण ब्याज एस आई होता है, एस आई बराबर होता है पी गुणे आर गुणे टी अब बटा में क्या समय, जहाँ पर पी आपका मूलधन होता है, आर आपका जो है कि परसेंटेज होता है, यानी कि पाँच परसेंटेज वह साधारण ब्याज की दर है, और आपका है जो टी है वह क्या है, समय है। क्लियर हुआ। चलिए आगे बढ़ते हैं। मिश्रधन की बात करें तो मिश्रधन, मिश्रधन जो होता है, यदि मूलधन में से साधा, यदि मिश्रधन आपको निकालना है तो मिश्रधन निकलता कैसे है देखिएगा। जितना आपका साधारण ब्याज है, यदि हम लोग मान लीजिए किसी भी व्यक्ति को सौ रुपया दिए हैं, कितना रुपया दिए हैं, सौ रुपया दिए हैं, यदि सपोज that मान लीजिए हम लोग सौ रुपया दिए हैं और वह दो एक वर्ष के लिए लिया है और दो परसेंटेज का यदि ब्याज लागू किया जा रहा है, तो मान लेते हैं कि आपका टोटल ब्याज यदि पचास रुपया बना है तो हम लोग का जो मिश्रधन होगा, यानी कि मिश्रधन लागू करेंगे तो आपका टोटल मूलधन और जो है कि ब्याज है यदि ऐड किया जाता है तो वही फाइंड होता है क्या, आपका मिश्रधन फाइंड होता है। यानी टोटल आपका जो है कि मूलधन भी होता है और जितना आपका ब्याज फाइंड होता है वो भी आपका होता है। यदि दोनों को यदि जोड़ दिया जाता है तो हम लोग क्या मिलता है, मिश्रधन। क्लियर हुआ ना। कभी कभी यदि आपको मिश्रधन देता है और कहता है कि साधारण ब्याज भी दे दिया गया है और कहता है कि जो है कि मूलधन फाइंड कीजिए, तो बस कुछ नहीं करना है। मिश्रधन में से हम लोग यदि साधारण ब्याज को यदि माइनस कर दें तो फाइंड हो जाएगा आपका क्या, जो है कि हम लोग निकाल लेंगे क्या, मूलधन। तो सब कुछ हम लोग देखेंगे तो एग्जाम्पल के तौर पे। अभी एग्जाम्पल जो है कि शुरू किया जाएगा, छः सात आपको एग्जाम्पल हम बताएंगे जिसमें से आपको बिल्कुल क्लियर हो जाएगा कैसे जो है कि आपका सवाल आएगा और किस तरह से आपको सोल्यूशन करना है सवाल को। चलिए आगे देखते हैं।
तीसरा है, कहता है कि चक्रवृद्धि ब्याज। तो चक्रवृद्धि चक्रवृद्धि जो है कि ब्याज फाइंड करने के लिए पहले आपको क्या चाहिए समझिएगा। जब भी चक्रवृद्धि ब्याज आपको निकालना होता है तो आपको चक्रवृद्धि मिश्रधन चाहिए, यानी कि टोटल आपका मिश्रधन कितना है, और यदि मिश्रधन में से यदि मूलधन घटाते हैं तो आपको क्या मिलता है, चक्रवृद्धि ब्याज मिलता है। चक्रवृद्धि ब्याज कितना हुआ। और पहले हम लोग को चक्रवृद्धि मिश्रधन निकालने के लिए करना क्या है वो जरा देखिए। चक्रवृद्धि मिश्रधन निकालने के लिए आपको क्या करना है, पी कोष्टक में पी प्लस आर बटा में सौ आई इंटू क्या एन, यानी कि पावर आपका चला जाएगा क्या एन। पहले भी हम बताए थे कि जो एन है वह क्या है, समय है, जितने समय के लिए वह जो है जित, जितने प्रतिशत की ब्याज पर यानी कि जितने समय के लिए वो देता है वो आपका टोटल एन होता है। तो ये भी हम लोग देखे थे कि आपका जो द, जो समय होता है साधारण ब्याज में टी इंडिकेट किया जाता है, और लेकिन वही चक्रवृद्धि ब्याज में चलता है तो आपका क्या हो जाता है एन। तो ये आपको समझ में आया। तो चलिए हम लोग कुछ एग्जाम्पल भी समझते हैं कि कैसे जो सॉल्यूशन करेंगे सवाल को। तो चलिए पहला एग्जाम्पल हम लोग लेते हैं। इसमें आपसे पूछा क्या है पहले वो समझिए। पहले हम ये बता दें कि आपका जो समय है अभी यदि दिन में दिया रहता है, देखिएगा यदि आपका दिन में समय दिया हो 10 दिन 20 दिन 40 दिन ऐसे करके दिया हो तो उसमें हम लोग तीन सौ पैंसठ से डिवाइड करेंगे। पहला दिया है, यदि हम लोग को समय यदि दिन में मालूम हो तो हम लोग वर्ष में बदलने के लिए तीन सौ पैंसठ से जो है कि डिवाइड करेंगे। दूसरा है यदि हम लोग का महीने में दिया हो, किसमें दिया हो, महीना में यदि दिया हो तो हम लोग किसने से भाग देंगे, बारह से भाग देंगे। कितने से भाग देंगे हम लोग, बारह से। ये आप याद रखेंगे, यदि दिन में दिया हो तो तीन सौ पैंसठ से डिवाइड करेंगे, और यदि महीने में दिया हो तो हम लोग कितने से भाग देंगे, बारह से। समझ में आया? चलिए शुरू करते हैं। इसमें क्या क्या दिया है पहले वो समझिएगा, इसके बाद हम लोग डायरेक्ट चलेंगे। कहता है कि पाँच सौ रुपये का बीस परसेंटेज, पाँच सौ रुपया है जिसका कितना परसेंटेज, बीस परसेंटेज। तो देखिएगा जितना आपको पैसा है यानी कि पाँच सौ रुपये का बीस परसेंटेज लागू किया जा रहा है, तो इसका मतलब जो मूलधन पी है, पी बराबर कितना दिया हुआ है, पाँच सौ पर, पाँच सौ रुपया। इसके बाद जो दर है, दर को हम लोग अभी पढ़े हैं कि इंडिकेट करते हैं आर से, तो आर बराबर कितना परसेंटेज है आपका, बीस परसेंटेज है। और इसके बाद कहता है कि जो समय है कितने वर्ष के लिए भाई दिया जा रहा है, तो तीन वर्ष, तीन वर्ष के लिए दिया जा रहा है। तो आपका साधारण ब्याज में टी काम करता है, तीन टी बराबर कितना हो जाएगा, तीन वर्ष। तो हम लोग निकालना है क्या, साधारण ब्याज निकालना है। तो साधारण ब्याज क्या हो जाएगा, एस आई बराबर हो जाएगा फार्मूला पी गुणे एन गुणे क्या टी, आर गुणे टी अब बाटा में क्या हो जाएगा सौ। यानी कि साधारण ब्याज एस आई बराबर होता है पी गुणे आर, यानी कि आपका मूलधन होता है गुणे दर होता है गुणे समय, अब बाटा में कितना सौ। बस पुट कर दीजिए यहाँ से, आपका हो जाएगा पाँच सौ गुणे आर कितना है बीस है गुणे समय कितना लिया गया है तीन वर्ष का, अब बाटा में कितना है सौ। और जीरो से जीरो कट गया, इससे ये क्या हुआ कट गया। अब देखिए पचास दूना के सौ होगा और सौ त्याई कितना हो जाएगा तीन सौ रुपया, यानी कि जो साधारण ब्याज है कितना हुआ तीन सौ रुपये हुआ। समझ में आया ना? ये रहा आपका क्या आंसर। चलिए देखते हैं एक और क्वेश्चन।
तो एक और क्वेश्चन देखते हैं इसी तरह से। तो चलिए एक और क्वेश्चन हमारे पास है, कहता है कि दो हज़ार रुपये का दस परसेंटेज की दर से तिहत्तर दिन का साधारण ब्याज निकालिए। तो तिहत्तर दिन आपका जो है कि दिन में आ गया ना, तो अभी हम बताए हैं यदि दिन में दिया हो तो तीन सौ पैंसठ से डिवाइड डिवाइड करते हैं वर्ष में बदलने के लिए, और यदि महीना में दिया हो तो कितने से, बारह से। चलिए देखते हैं। कहता है कि P यानी कि आपका मूलधन कितना दिया हुआ है, पहले ही समझ में आ गया होगा आप लोगों को, दो हज़ार दिया है, और आर जो दर दिया है कितना परसेंटेज का, दस परसेंटेज का दिया है, और जो दिन है यानी कि समय जो है तीन सौ कितना, सॉरी यहाँ से तिहत्तर हो जाएगा, तिहत्तर दिन ना, कितना दिन, और तिहत्तर दिन को यदि वर्ष में बदलते हैं तो हो जाएगा तिहत्तर बाटा में कितना, तीन सौ पैंसठ होगा कि नहीं होगा, होगा ना। और इसको कटा देंगे तो तिहत्तर एकम तिहत्तर और तिहत्तर पाँच कितना हो जाएगा, तीन सौ पैंसठ, यानी कि एक बटा में कितना हुआ, पाँच ना, एक बटा में पाँच वर्ष हो गया, समझे हैं। चलिए यहाँ से हम लोग निकालना है एस आई साधारण ब्याज निकालना है, पी गुणे आर गुणे होता है क्या, टी बटा में कितना होता है, सौ। तो यहाँ से हम लोग रखेंगे तो पी का मान कितना है, दो हजार है, गुणे दर कितने का है, कितने परसेंटेज का, दस परसेंटेज का, अब बाटा में आपका सौ हो जाएगा, आपका टी है एक बटा में कितना है, पाँच, ठीक है। एक बटा में पाँच कहाँ से आया हर में, क्योंकि फिर इसको जो है कि पलटेंगे तो आपका सौ इसके साथ चला जाएगा, तो ये हो जाएगा पाँच दूनी के कितना हो जाएगा, दस हो जाएगा, हाई दो गो जीरो से दो गो जीरो क्या होगा, कट जाएगा ना, तो यहाँ से हम लोग का हो जाएगा कितना, दो दूनी के चार, यानी कि बीस दूना कितना हो जाएगा, चालीस रुपया। कितना रुपया हुआ, चालीस रुपया। ये रहा आपका क्या आंसर। यदि हम लोग दो हजार रुपये को यदि दस परसेंटेज की दर से यदि तिहत्तर दिन के लिए देते हैं तो साधारण ब्याज आपका टोटल कितना हुआ, चालीस परसेंटेज। चलिए देखते हैं और थोड़ा अलग टाइप के क्वेश्चन देखते हैं इसी तरह से। तो चलिए एक और क्वेश्चन आ गया, कहता है क्या, कहता है कि नौ हजार रुपये का बारह परसेंटेज की दर से तीन महीने का साधारण ब्याज कितना होगा। हम लोग जो है कि वर्ष का देखे हैं, दिन का देखे हैं, अब हम लोग महीने का देखते हैं, और महीने में यदि दिया हो तो वर्ष में बदलने के लिए बारह से भाग देते हैं, अभी हम बताए थे ना। चलिए तो कहता है क्या, हम लोग लिख लेते हैं या डायरेक्ट आप लोग हल भी कर सकते हैं, लेकिन हम लिख कर दिखाते हैं। जो मूलधन है पी बराबर कितना है, नौ हज़ार रुपया है। इसके बाद परसेंटेज जो है आर बराबर आपका बारह परसेंटेज का है, और इसके बाद जो समय है, समय आपका टी जो है तीन महीना है, कितना महीना, तीन महीना। और तीन महीना को यदि हम लोग जो है कि वर्ष में बदलेंगे तो आपका कितने से डिवाइड होगा, बारह से ना, तो यह हो जाएगा तीन बटा में कितना होगा, बारह। ठीक है, चलिए तो यहाँ से हम लोग का हो जाएगा एस आई यानी कि साधारण ब्याज हम लोग का हो जाएगा आपका पी होता है तो पी आपका कितना हो जाएगा नौ हज़ार गुणे आर होता है तो बारह परसेंटेज गुणे समय है तो समय आपका है तीन बटा में कितना है बारह, अब बटा में कितना होगा दोस्तों सौ, तो ये जीरो से दो गो जीरो क्या होगा कट जाएगा ना। अब बारह एकम क्या हो जाएगा बारह, अब बारह तिया कितना हो, नौ तिया कितना हो जाएगा, सत्ताईस, कितना हो जाएगा, सत्ताईस रुपया आपका होगा आपका टोटल साधारण ब्याज। यानी कि नौ हज़ार रुपये को यदि बारह परसेंटेज की दर से यदि हम लोग देते हैं और वह कितने महीने के लिए, यदि तीन महीने के लिए देते हैं तो साधारण ब्याज आपका कितना होगा, सत्ताईस रुपये आपका साधारण ब्याज टोटल होगा। तो चलिए देखते हैं एक और क्वेश्चन देखते हैं इसी टाइप से। तो चलिए देखते हैं कि इस क्वेश्चन में क्या पूछ रहा है आपसे। कहता है कि पाँच हज़ार रुपये का कितने परसेंटेज की दर से तीन वर्ष का साधारण ब्याज आपका तीन हज़ार रुपया होगा। तो हर बार हम लोग जो है कि साधारण ब्याज फाइंड करते थे और इस बार आपका दिया है साधारण ब्याज दे दिया है, आपका समय दे दिया है और कहता है कि कितना परसेंटेज हम लोग बढ़ा दें पाँच हज़ार रुपये पे कि आपका साधारण ब्याज जो है कि तीन हज़ार रुपया हो जाए। यानी कि आपसे परसेंटेज पूछ रहा है कितना परसेंटेज की दर आपकी बढ़ाई जाए। तो चलिए अभी हम लोग सोल्यूशन किए थे साधारण ब्याज के लिए, हम लोग लागू कर किए थे कि एस आई बराबर आपका एस आई बराबर था आपका मूलधन गुणे क्या था, दर गुणे क्या, समय बाटा में क्या था दोस्तों, सौ। ये तो आपका था साधारण ब्याज के लिए ना। लेकिन यदि हम लोग इसी से आपको कभी आर भी निकालना है, पी भी निकालना है, टी भी निकालना है, तो बनता कैसे है जरा देखिए। यहाँ से यदि हम लोग तिर्यक मल्टीप्लाई इसका करा दें तो हम लोग का होगा क्या, देखिए अब इससे इन तीनों से इसमें मल्टीप्लाई करेंगे तो हो जाएगा पी गुणे आर गुणे क्या टी बराबर हो जाएगा एस आई से सौ में गुणा होगा तो एस इंटू क्या आई गुणे कितना सौ। देखिए फार्मूला जो है कैसे बन रहा है, देखिए फार्मूला कैसे है, यानी कि हम लोग को जो मान दिया है उसका यदि मान फाइंड, जो मान दिया है उसको यदि रखना है और जो दूसरे का मान दिया है अब उसको फाइंड करना है, यानी कि हम लोग को अब आर निकालना है तो कैसे बनता है जरा वो देखिए, आर बराबर हो जाएगा, अब ये दोनों जो है इसका बाटा लग जाएंगे, यानी कि एस आई बराबर आपका हो जाएगा एस आई गुणे हो जाएगा कितना सौ, अब बाटा में कितना हो जाएगा आर निकालना है तो ये आर इधर ही रह जाएगा, इन दोनों को भगाएंगे इधर, यानी कि पी, पी गुणे कितना हो जाएगा टी। यानी कि हम लोग को यदि परसेंटेज निकालना है तो आपका होगा एस आई गुणे सौ, और बाटा में आपका पी गुणे क्या टी, यानी कि मूलधन गुणे क्या समय। जरा अब इसी तरह से बना, बना लेते हैं, पी बराबर हो जाएगा एस आई गुणे हो जाएगा सौ, अब बाटा में आपका क्या हो जाएगा आर गुणे कितना टी। यह आपका मूलधन फाइंड करने वाला फार्मूला है। अब आगे बढ़ते हैं, यदि समय निकालना हो तो एस आई गुणे हो जाएगा क्या सौ हो जाएगा, अब बाटा में आपका क्या हो जाएगा पी गुणे क्या आर, यानी कि यह आपका समय फाइंड करने के लिए, यानी हर एक फार्मूला देख लिए। तो चलिए देखते हैं कि इसका जो है कि मान क्या फाइंड करना है। कहता है कि प्रतिशत की दर निकालिए, तो आपका देखिए मूलधन आपका कितना दिया है पाँच हजार दिया है ना। इसके बाद कहता है कि दर निकालिए तो आर बराबर इन प्रश्नवाचक इंडिकेट कीजिए, यानी कि आर निकालना है, परसेंटेज दर निकालना है। आज समय आपका दिया है कितना वर्ष, तीन वर्ष तो दिया है ना। I S I आपका दिया है साधारण ब्याज आपका दिया है कितना तीन हजार रुपया दिया है। तो कहता है कि दर निकालिए, कितना परसेंटेज की दर से बढ़ाएं कि आपका जो है कि पाँच हजार पर तीन हजार मिले। तो यहाँ से हो जाएगा क्या एस आई गुणे सौ, आप बाटा में आपका क्या हो जाएगा, पी गुणे कितना, टी। तो हम लोग रखेंगे मान, तो एस आई का मान कितना है, तीन हजार है, गुणे कितना है, सौ, आप बाटा में आपका कितना है, जो है कि मूलधन आपका पाँच हजार है, आ गुणे जो है कि समय कितने वर्ष का है, तीन वर्ष का। भाई तीन गो से तीन गो का होगा, कट जाएगा ना। हाई पाँच से सौ को कटाएंगे तो बीस हो जाएगा, और तीन से हाई तीन कटेगा तो एक हो जाएगा, यानी कि बीस एकम क्या, बीस। यानी कि यदि हम लोग पाँच हजार पर यदि बीस परसेंटेज बढ़ाते हैं तीन वर्ष के लिए, तो हम लोग को साधारण ब्याज कितना हो जाएगा, तीन हजार रुपया होगा। समझे हैं ना। तो चलिए और जरा देखते हैं क्वेश्चन इसी तरह से, यानी कि इस टाइप का यदि और क्वेश्चन आता है तो कैसे सोल्यूशन करेंगे। चलिए तो चलिए देखते हैं अब आपको क्या फाइंड करना है, जरा देखिए। कहता है कि वह कौन सी धनराशि है, अब आपसे पूछा है क्या, पी, पहले ही पूछा है कि वह कौन सी धनराशि है जिसका पाँच प्रतिशत की दर से छह वर्षों का साधारण ब्याज आपका कितना होता है, अठारह सौ रुपया है। यानी कि वह कौन सा धनराशि है, यानी कि वह कितना रुपया है कि जिसका पाँच प्रतिशत की दर लागू करते हैं हम लोग साधारण ब्याज, यानी कि ब्याज जो है पाँच प्रतिशत की दर लगाते हैं कितने वर्षों के लिए, छह वर्षों के लिए, तो हम लोग का साधारण ब्याज कितना हो जाता है, अठारह सौ रुपया हो जाता है। तो पहले आपको मूलधन निकालना है ना। चलिए देखते हैं क्या क्या पूछा है। कहता है कि वह कौन सी राशि है, तो पहले यहाँ पर हल लिखेंगे हम लोग ना। तो यह P बराबर पूछा है कि वह कौन सी राशि है। अब इसका कहता है जिसका पाँच परसेंटेज आपका जो है कि आर दर दिया है कितना परसेंटेज, पाँच परसेंटेज, ठीक है। इसके बाद कहता है कि छह वर्ष के लिए, तो यहाँ पर टी जो है समय आपका कितना वर्ष है, छह वर्ष। कहता है कि का साधारण ब्याज आपका अठारह सौ रुपया है, तो साधारण ब्याज एस आई ना, तो एस आई बराबर कितना है, अठारह सौ रुपया। तो आप जो है कि डायरेक्ट फार्मूले पर रख करके सोल्यूशन कर सकते हैं, लेकिन हम फार्मूला लेकर चलेंगे। तो कहता है कि पी निकालिए, तो पी बराबर क्या होता है, यानी कि मूलधन बराबर क्या होता है, देखिएगा एस आई गुणे क्या होता है सौ, आप बाटा में कितना होता है आर गुणे कितना टी। यहाँ पर एस आई यानी कि साधारण ब्याज आपका कितना है अठारह सौ रुपया है ना, गुणे आपका जो है कि सौ हो जाएगा, आप बाटा में आपका कितना है आर परसेंटेज, कितने परसेंटेज की दर है छः परसेंटेज, नहीं आर जो है पाँच परसेंटेज का ना, पाँच परसेंटेज और गुणे समय कितना है छः वर्ष, यानी कि छः तेरी कितना हो जाएगा अठारह हो जाएगा, तीन सौ हुआ, और ये हो जाएगा पाँच चौको कितना बीस, तो यानी कि हो जाएगा तीन दूनी के छः, यानी कि वह जो है कि छः हजार रुपया है जिसका यदि हम लोग पाँच परसेंटेज की पाँच परसेंटेज यदि ब्याज लगाते हैं, ब्याज की दर यदि पाँच परसेंटेज करते हैं छः वर्षों के लिए, तो आपका जो है कि साधारण ब्याज कितना होगा अठारह सौ रुपया होगा, यानी कि वह कितना रुपया था आपका छः हजार रुपया, कितना हजार रुपया छः हजार रुपया है ना आसान। चलिए देखते हैं इस टाइप का और क्वेश्चन देखते हैं जरा।
तो चलिए देखते हैं, आपको अब निकालना है समय। इस पे हम लोग दो, दो जो है कि टाइप के जो है क्वेश्चन देखेंगे। एक तो आपका साधारण ब्याज दिया हुआ है, एक साधारण ब्याज यदि हटा देते हैं, सिर्फ यदि हम यहाँ से कितने समय में आपका जो है कि सोलह सौ नौ करके यदि आपका यहाँ पर आठ हज़ार है ना, यदि आपका सोलह हज़ार हो जाता है तब तो वहाँ पर आपका क्या दिया रहता है, क्या फाइंड करना होता है। हम लोग दो टाइप के क्वेश्चन देखेंगे। एक बार तो साधारण ब्याज दिया हुआ है, एक बार यदि साधारण ब्याज हटा देते हैं तब किसका वैल्यू हो जाता है उसको हम लोग देखेंगे। लेकिन पहला टाइप का ये है, देखिए कहता है कि आठ हजार रुपये का, यानी कि आपका मूलधन कितना है, आठ हजार रुपया, ठीक है, दस परसेंटेज की दर, यानी कि आर बराबर कितना परसेंटेज लगाया गया है, दस परसेंटेज की दर। कहता है कि कितने समय में, यानी कि टी आपका टाइम पूछ रहा है, कितना समय उसको लगेगा कि उसका साधारण ब्याज जो है यानी कि ई एस I जो है आपका सोलह सौ रुपया हो जाएगा, यानी कितना समय तक हम लोग उसको दे दें कि उसका साधारण ब्याज जो है कि सोलह सौ रुपया हो जाएगा। तो आपसे पूछा है साधारण ब्याज ना, तो साधारण ब्याज नहीं, आपसे समय पूछा है कितना समय तक हम लोग उसको दे दें वह पैसा कि आपका साधारण ब्याज सोलह सौ रुपया हो जाएगा। तो आपसे पूछा है क्या, टाइम। तो टाइम बराबर टी बराबर क्या होता है, एस आई गुणे सौ और बाटा में आपका क्या हो जाएगा, पी गुणे कितना, आर. बस हम लोग मान पुट कर देंगे। एस आई आपका कितना है, सोलह सौ रुपया है गुणे सौ है। अब बाटा में आपका कितना होता है, पी, बाटा में पी है तो पी आपका है आठ हजार और गुणे आर कितने परसेंटेज की दर है, दस परसेंटेज की दर है ना। हाई जीरो से जीरो कट गया, हाई एगो जीरो से एगो, हाई एस से हाई, इससे हाई कटा, यानी कि आठ दूनी के कितना हुआ, सोलह, यानी कि दो वर्ष के लिए। कितने वर्ष के लिए, यदि हम लोग दो वर्ष के लिए यदि हम लोग दे दे आठ हजार रुपया दस परसेंटेज की दर लगा करके यदि दो वर्ष के लिए यदि देते हैं तो हम लोग का ब्याज कितना हो जाएगा, सोलह सौ रुपया होगा, यानी कि दो वर्ष तक यदि उसको देते हैं तब। ठीक है, क्लियर है। तो चलिए देखते हैं इसी टाइप का अब अगला क्वेश्चन क्या कहता है उसको जरा देख लीजिए कि यदि हम लोग को साधारण ब्याज न दिया हो, यदि कहता है कि आठ हजार रुपये का दस परसेंटेज की दर से कितने समय में आपका सोलह हजार रुपया हो जाए या बीस हजार रुपया हो जाए, तब उस समय क्या देता है जरा वो समझिए। तो इसमें थोड़ा हम लोग का चेंजिंग हुआ है इस प्रश्न में, तो इसमें अलग दिया है। देखिएगा साधारण ब्याज यहाँ से हटा दिए हैं तो अब आपका देखिए क्या दिया है, वो कहता है कि आठ हजार रुपये का बीस परसेंटेज की दर से कितने समय में आपका जो है कि नौ हजार छः सौ यानी कि छियानवे सौ रुपया हो जाएगा, यानी कि कितना समय आपका लगेगा कि छियानवे सौ रुपया हो जाएगा। देखिए साधारण ब्याज वो नहीं हो रहा है, आपका टोटल जो है कि इनकम जो है कि छियानवे सौ रुपया हो रही है, उसमें ऐड किया गया है जो है कि साधारण ब्याज भी ऐड है और इसके बाद मूलधन भी, यानी कि दोनों को मिला करके जो बना है आपका कितना बना है, छियानवे सौ रुपया।
यानी कि कहता है कितने समय में छियानवे सौ रुपया हो जाएगा, तो इसमें ये नहीं दे रहा कि साधारण ब्याज है, टोटल पैसा दे दिया है, तो इसका मतलब कि उसमें साधारण ब्याज भी है और आपका मूलधन भी ऐड है। यानी कि पहले तो आपका आठ हज़ार था, लेकिन बीस परसेंटेज की दर से कितने समय में आपका बढ़ गया है आपका कितना छियानवे सौ रुपया, बढ़ा नहीं है, वो टोटल जो है कि आपका छियानवे सौ रुपया हुआ है। यानी कि साधारण ब्याज जोड़ करके आपसे बोला है कि वह कितना है छियानवे सौ रुपया। तो आपका ये मूलधन है, क्या है मूलधन, यानी पूरा ये धन है, और ये आपका जो है कि मूलधन है नहीं, ये आपका आठ हजार जो रुपया है यह मूलधन है, और ये आपका पूरा क्या है मिश्रधन, ठीक है, यानी कि साधारण ब्याज भी जोड़ करके आपका क्या बना है मिश्रधन। तो पहले हम लोग देखते हैं कि यदि मिश्रधन दिया है, ठीक है, तो मिश्रधन बराबर होता है P प्लस एस आई, यानी कि जो मूलधन होता है और साधारण ब्याज को जब जोड़ते हैं तो यह मिश्रधन जो मिश्रधन मिलता है। तो मिश्रधन आपका टोटल ये है, टोटल आपका ये क्या है मिश्रधन, यानी कि इसमें मिश्रधन में आपका साधारण ब्याज भी शामिल होता है और मूलधन भी, ठीक है। तो अब देखिए आपको सबसे पहले तो ब्याज चाहिए कि साधारण ब्याज आखिर में कितना है, उसके बाद तो हम लोग समय निकाल सकते हैं। चलिए, तो साधारण ब्याज निकालना है तो एस आई निकालना है, तो आपका मिश्रधन टोटल कितना है छियानवे सौ। आप माइनस पी को इधर करेंगे ना, मूलधन घटाएंगे तभी तो आपका निकलेगा साधारण ब्याज, यानी कि कितना है आठ हजार रुपया, ठीक है, तभी तो साधारण ब्याज निकलेगा। कितना साधारण ब्याज था कि मूलधन में जोड़ने पर आपका टोटल मिश्रधन इतना हुआ है। तो अब देखिए घटाएंगे तो कितना हो जाएगा जीरो जीरो, और ये कितना हो जाएगा छः, और ये कितना हो जाएगा सोलह, यानी कि आपका एस आई यानी कि जो साधारण ब्याज है आपका सोलह सौ रुपया था। तब ये जो है कि साधारण ब्याज और मूलधन को जोड़ने के बाद टोटल कहा है कि कितने वर्ष में आपका टोटल पैसा जो है कि छियानवे सौ रुपया होगा। समझ में आया? उम्मीद होगी कि आपको बिल्कुल क्लियर हो गया होगा। तो चलिए अब हम लोग देखते हैं, पी मूलधन दिया है आपको कितना आठ सौ रुपया। यहीं पे ज़्यादा मिस्टेक होता है, यहाँ पर समझिएगा क्या दिया है क्या पूछा है, ठीक है। ये नहीं कि आप लोग समझेंगे कि वह साधारण ब्याज है, साधारण ब्याज नहीं है, आपका टोटल वो क्या है मिश्रधन है। आठ हज़ार रुपया हो गया। दर कितना दिया है बीस परसेंटेज का दर दिया है ना। कहता है कि कितना समय लगेगा कि अब आपका साधारण ब्याज कितना हो जाएगा एस आई बराबर कितना है सोलह सौ। कहता है कि कितने समय में आपका जो पैसा है टोटल आपका छियानवे सौ हो जाएगा, यानी कि ब्याज आपका बढ़ेगा कितना सोलह सौ रुपया कितने समय में आपका बढ़ेगा, ठीक है। तभी तो टोटल इनकम आपकी जो है कि छियानवे सौ हो रही है, यानी कि मूलधन को भी जोड़ने पर, ठीक है। चलिए तो पूछा है टी, तो समय टी बराबर क्या होता है एस आई, देखिए एस आई होता है तो आपका सोलह सौ गुणे आपका सौ होता है, और बाटा में आपका क्या होता है पी, मूलधन आपका कितना है आठ हज़ार है दोस्तों। और इसके बाद कितना है बीस परसेंटेज, दर कितने का है बीस परसेंटेज का। इसके बाद हाई जीरो से जीरो कट गया, हाई एगो जीरो से हाई एगो जीरो कट गया, हाई एगो जीरो से एगो जीरो कट गया, इससे हाई एगो कट गया, तो आठ दूनी के कितना हुआ सोलह हुआ, और दो एकम कितना हुआ दो, यानी कि बच गया का एक, यानी कि एक वर्ष में कितने वर्ष में? यदि हम लोग एक वर्ष के लिए यदि देते हैं तो टोटल आपका साधारण ब्याज सोलह सौ होगा। इसके बाद जो है कि साधारण ब्याज और आपका मूलधन जोड़ने के बाद हम लोग का पैसा टोटल इनकम कितना होगी, छियानवे सौ रुपये। तो क्लियर हुआ ना? यही आपका एक था कि आपका जो है कि आ, समझ में आपको नहीं आ रहा होगा कि यहाँ पर क्या दिया है, आपसे क्या पूछा है। तो आप इस तरह से जो है कि पहचानेंगे कि आपका टोटल जो है क्या पूछ रहा है और क्या आपका टोटल दिया हुआ है। तो आपका टोटल ये इनकम दिया हुआ है कि इतना रुपया हो जाता है, ब्याज व्याज दिया नहीं है। ये मत समझना कि आपका ब्याज है और ब्याज पर हम लोग लगा देंगे, ऐसे नहीं। आपका टोटल जो है कि पैसा हो जा रहा है ब्याज को जोड़ने के बाद, यानी कि टोटल आपका इनकम जो हो रही है मूलधन को भी जोड़ दिया जा रहा है, ब्याज को भी जोड़ करके आपका कितना हुआ है, छियानवे सौ रुपया। तो चलिए उम्मीद होगी कि समझ में आ गया होगा। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। तो चलिए इसमें क्या पूछता है जरा वो देखिए क्वेश्चन, आप क्वेश्चन ध्यान से समझिएगा क्या कह रहा है, क्या निकालने के लिए आपसे पूछ रहा है। देखिए कहता है कि कितने प्रतिशत साधारण ब्याज की दर से, आप तो पहले समझ में गए होंगे कि आपसे आर पूछा है, लेकिन आगे क्या कहता है, दो वर्ष का ब्याज मूलधन का तीन बटा में पांच गुना होगा। कहता है कि जो ब्याज है मूलधन का तीन बटा में कितना है, पांच गुना है। अब सम, जरा समझिएगा, उसको जरा समझिएगा। कहता है क्या, कहता है कि जो ब्याज है मूलधन का, मूलधन का कितना, तीन बटा में कितना, पांच गुना। आज जरा समझिए यहाँ पे, यदि हम लोग का मान ए संबंध है बी बराबर आपका यदि सात बटा में कितना, यदि सात बटा में कितना दिया हो नौ, तो हम लोग तुरंत समझ जाते हैं कि जो ऊपर वाला मान ए का है या नीचे वाला मान कितना है, यानी कि सात संबंध है कितने का है, नौ का, समझे ना। यानी कि यदि ए संबंध बी है बराबर सात बटा में आपका नौ है, तो इसका मतलब यह हुआ कि ए का मान सात होता है और बी का मान कितना होता है, नौ। तो उसी टाइप से यदि हम लोग यहाँ पर आते हैं तो आपका ब्याज कितना हुआ, ब्याज हम लोग का मिल गया, तब तो हम लोग का ब्याज कितना मिला दोस्तों, ब्याज तीन हो गया और आपका मूलधन कितना मिला, समझिएगा, मूलधन आपका कितना हो गया, आपका कितना हुआ पांच, ठीक है ना। अब यहां से कहता है कि समय कितना है, टी बराबर आपका कितना है, दो वर्ष। समय टी बराबर कितना है, दो वर्ष है। तो कहता है कि कितना परसेंटेज आपका जो है कि ब्याज की दर लागू किया जाए, कितने परसेंटेज की ब्याज की दर लागू की जाए। तो चलिए, तो आपसे पूछा है आर, तो आर बराबर होता है एस आई गुणे कितना, सौ होता है। आप बाटा में आपका कितना है, पी गुणे कितना, टी। तो आपका पी है मूलधन इतना और एस आई आपका ये है ना। तो अब देखिएगा आर बराबर हो जाएगा एस आई कितना है, एस आई तीन है और गुणे कितना है सौ, आप बाटा में आपका कितना है दोस्तों पी है पाँच, और गुणे आपका समय कितना है दो वर्षों का। तो अब भाई हो जाएगा कितना, पाँच चौक पाँच बीस से कितना हो जाएगा दो सौ, और यह हो जाएगा दो दहान बीस, और यह हो जाएगा दस त्याई तीस, यानी कि तीस परसेंटेज यदि दर बढ़ाई जाए, कितना परसेंटेज, तीन परसेंटेज यदि कर दिया जाता है तो मूलधन जो है, यदि ब्याज, मूलधन नहीं ब्याज जो है मूलधन का कितना हो जाएगा तीन बटा में पाँच गुना हो जाएगा। कितना परसेंटेज की दर, तीस परसेंटेज की दर बढ़ा दी जाए तो। क्लियर है ना। तो इस टाइप का क्वेश्चन हो तो हम इस तरह से सोल्यूशन करेंगे तो उम्मीद होगी कि आपको जो है कि सभी प्रश्न जो है कि समझ में आ गया होगा। यदि समझ में आ गया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों में शेयर जरूर कर दीजिएगा, और हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस भी कर दीजिएगा ताकि समय से आपको हमेशा नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो चलिए दोस्तों अगले वीडियो में हम लोग देखेंगे प्रश्न नंबर एक से शुरू किया जाएगा, जो है कि अभ्यास चालू किया जाएगा प्रश्न नंबर एक से। तो इस तरह से हमारे साथ जुड़े रहेगा। चलिए आपसे मिलते हैं प्रश्न नंबर एक से।